हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? मेरा नाम है Archita और आप देख रहे हैं दी Pharmacopedia. यस बच्चों, तो अगर मैं इस चैनल की मोटिव की बात करूं तो इस चैनल का मोटिव ही है conceptual building. Yes dear students, जब भी मैं कोई lecture लेती हूँ तो मैं यही ट्राई करती हूँ कि मैं आपको उसको इस तरीके से बताऊँ कि हर एक पॉइंट आपको क्लियर हो। यस बच्चों, मैं हमेशा सिग्निफिकेंस के बारे में बात करती हूँ कि अगर हम कोई भी पॉइंट पढ़ते, कोई भी अगर टॉपिक पढ़ते तो उसका हमारे एनवायरनमेंट से, उसका हमारे डे टू डे लाइफ से क्या सिग्निफिकेंस है। यस बच्चों, तो ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए आप Pharmacopedia चैनल को SUBSCRIBE करिए and yes, do not forget to press the bell icon, जिससे कि आप Pharmacopedia की किसी भी वीडियोस को मिस ना करें। यस बच्चों, तो आगे बढ़ते हैं आज के lecture पे। तो आज के lecture में आपको बताऊंगी inhibitors of the oxidative phosphorylation. ठीक है, तो प्रीवियस video में हमने क्या पढ़ा था? Inhibitors of the electron transport chain. ठीक है, so today we'll be studying about the inhibitors of the oxidative phosphorylation. तो Oxidative Phosphorylation क्या होता है, मैंने आपको बहुत बार बताया है। Oxidative phosphorylation is the process of the synthesis of ATP from ADP and inorganic phosphate coupled with the electron transport system. ठीक है, तो Oxidative Phosphorylation के अंदर हम क्या देखते हैं? ऑक्सीडेशन एंड फॉस्फोराइलेशन, मतलब कि हम इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफर भी देखते हैं, that is through the electron transport chain, as well as the phosphorylation, that is the synthesis of the ATP. ठीक है, जब हम बात करते हैं Inhibitors of Oxidative Phosphorylation में, तो इसमें हमें सबसे पहले जो चीज़ समझनी है वो है Coupling. ठीक है, कि ये Coupling क्या होता है। ठीक है, तो सबसे पहले जब हम बात करते हैं तो हम ये देखते हैं थ्रू आउट द प्रोसेस कि ऑक्सीडेशन, ठीक है, oxidation is what the flow of electrons कह सकते हैं, मतलब ETC केस के केस में तो हम फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ही कंसिडर करेंगे along with the phosphorylation. When the process of oxidation and phosphorylation occurs simultaneously, it is termed as coupling. ठीक है, ये दोनों जब simultaneously occur करते हैं तो इसको हम बोलते हैं Coupling. अब uncouplers क्या होते हैं? Uncouplers ऐसे सब्सटेंसेस या ऐसे कंपाउंड्स होते हैं जो इन ये दोनों प्रोसेस को डी लिंक करने का काम करते हैं। ठीक है, अब डी लिंक क्या हो गया कि मतलब कि ये ऑक्सीडेशन को तो होने देंगे बट ये फॉस्फोराइलेशन को नहीं होने देंगे। ठीक है, तो uncouplers का काम होता है कि ये ऑक्सीडेशन और phosphorylation which is a part of a coupling, which is a coupling, इन दोनों को क्या कर देना, अनकपल कर देना, मतलब कि ऑक्सीडेशन को अलग कर देना फॉस्फोराइलेशन से। ठीक है, इनको जुदा जुदा कर देना। तो मतलब अब ऑक्सीडेशन अकेले अपना आ, अपना प्रोसेस परफॉर्म करेगा और फॉस्फोराइलेशन क्या हो जाएगा, वो गम में अपना प्रोसेस नहीं परफॉर्म करेगा। ठीक है, इसको हम इस तरह से समझ सकते हैं।
ठीक है बच्चों, तो अनकपलर्स की बात हो गई। अब अनकपलर्स क्या करते हैं कि ये ऑक्सीडेशन तो कराते हैं, मतलब कि Electron transport chain के थ्रू ये इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट, मतलब इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर तो कराएंगे from one complex to the complex number four, but ये एटीपी का सिंथेसिस नहीं करवाते हैं। ऑल्सो जो दूसरी चीज़ है कि हमें ध्यान रखनी है, दूसरा पॉइंट ये हो गया कि ये क्या करते हैं, inter mitochondrial membrane, inner mitochondrial membrane की परमिएबिलिटी को टुवर्ड्स दी हाइड्रोजन आयंस या प्रोटॉन्स के टुवर्ड्स क्या करते हैं, इंक्रीज कर देते हैं, जिससे कि क्या होता है, hydrogen ions inter membrane, membrane space में मैट्रिक्स से मूव करते हैं। ठीक है, तो परमिएबिलिटी को इंक्रीज कर देते हैं। ठीक है, अब तीसरी चीज़ जो आती है कि जो भी एनर्जी यूटिलाइज हो रहा है एटीपी के सिंथेसिस में, वो एनर्जी फिर जाता कहाँ है? <clears throat> Sorry, जब फॉस्फोराइलेशन की प्रोसेस नहीं हो रही है तो वो एनर्जी जाता कहाँ है? तो that energy is liberated in the form of heat. वो एनर्जी क्या होती है, एटीपी का प्रोडक्शन ना करके हीट के फॉर्म में लिबरेट हो जाती है। ठीक है, तो ये स्टोरी थी अनकपलर्स की। अब मैं आपको बताती हूँ कि मैंने अनकपलर्स के बारे में यहाँ बात क्यों किया। जब बात करते हैं Oxidative Phosphorylation की, तो सबसे पहले ही आते हैं uncouplers. ठीक है, तो uncouplers का कॉन्सेप्ट तो मैंने आपको समझा दिया कि uncouplers बेसिकली होते क्या हैं। ये क्या करते हैं, ये ऑक्सीडेशन तो होने देते हैं बट फॉस्फोराइलेशन को नहीं होने देते हैं। ठीक है, अब uncouplers के अंदर जो सबसे दो तरीके के होते हैं, जो सबसे पहले आते हैं जैसे कि ये ड्रग हो गए, बात कर लेते हैं हम ड्रग की, यहाँ पे हो गया फिर नेचुरल uncouplers. ठीक है बच्चों, तो ड्रग में सबसे पहला जो आता है वो है टू फोर डाइनाइट्रोफिनॉल। ठीक है, so it is basically a drug. Two four dinitrophenol is a uncoupler, that is इसको बोल सकते हैं कि inhibitor of the oxidative phosphorylation है। ये ऑक्सीडेशन को तो होने देगा but it inhibits the process of phosphorylation. ठीक है, अब डीएनपी का जैसे डाइनाइट्रोफिनॉल का क्या था, मिसयूज भी, भी होता था पहले के टाइम पे। क्या होता था कि लोग इसको क्या करते थे, वेट लॉस, जो लोग वेट लॉस करना चाहते हैं वो इसका इस्तेमाल करते थे। ठीक है, अब इस चीज़ को मैं आपको थोड़ा आगे जाके समझाऊंगी कि ये वेट लॉस का डीएनपी से क्या कनेक्शन है। ठीक है, लेकिन इसी वजह से इसके मिसयूज़ के कारण क्या होता है कि यूनाइटेड स्टेट्स, मतलब कि USA Food and Drug Administration ने इसके यूज़ को क्या कर दिया था, बैन कर दिया था। ठीक है, तो ये हो गया डीएनपी की कहानी। जो इसका एक्चुअल कहानी है कि इसका वेट लॉस से क्या रिलेशन, ये मैं आपको बस थोड़ी देर में बताऊंगी। ठीक है, फिर दूसरा जो आता है वो है dinitrocresol. It is also used as a uncoupler. ठीक है बच्चों, थर्ड आता है FCCP। इसका फुल फॉर्म थोड़ा लंबा है बट फिर भी मैं आपको बता देती हूँ। इसका फुल फॉर्म है ट्राईफ्लोरो कार्बोनिल साइनाइड फिनाइल हाइड्रोजोन। इसको याद करने की ज़रूरत नहीं है, ये मैंने आपको बस ऐसे ही बता दिया है, ठीक है। FCCP, अब FCCP क्या होता है, it is hundred times more effective, hundred times more effective than dinitrophenol. Yes बच्चों, जब बात करते हैं हम लोग, एक आते हैं फिजियोलॉजिकल uncouplers की, मतलब कुछ ऐसे सब्सटेंसेस जो हाई कंसंट्रेशन में क्या करते हैं, uncouplers की तरह एक्ट करते हैं। तो उसमें सबसे पहले आता है thermogenin. It is basically a natural uncoupler, ठीक है, थर्मोजेनिन। दूसरा आता है थायरॉक्सिन, तीसरा आता है long chain of free fatty acid, ठीक है। तो अब तक मैंने क्या आपको बताया, मैंने Coupling के बारे में बता दिया, uncouplers मैंने बता दिया क्या होते हैं, ठीक है। अब uncouplers में दो तरीके होते हैं, ड्रग हो गए, नेचुरल हो गए। ड्रग क्या होते हैं, ड्रग में आपके आते हैं two four dinitrophenol, dinitrocresol and the FCCP, ठीक है। नेचुरल में जो इंपॉर्टेंट है वो है थर्मोजेनिन, इसको मैं स्टार मार्क कर दे रही हूँ। Thermogenin, thyroxine and the free long chain of free fatty acid, these are physiological uncouplers जो हाई कंसंट्रेशन में एट हाई कंसंट्रेशन uncouplers की तरह एक्ट करते हैं। यस डियर स्टूडेंट्स, अब मैं आपको बताऊंगी कि uncouplers का सिग्निफिकेंस क्या है, क्योंकि अब uncouplers हैं तो इसका कुछ बॉडी में सिग्निफिकेंस तो होगा ही होगा, it is for sure, but इसका एक्चुअल में रियलिटी में इसका सिग्निफिकेंस क्या है हमारी बॉडी के अंदर, ये हम देखते हैं, जिसके थ्रू आपको डाइनाइट्रोफिनॉल के कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो बात करते हैं सिग्निफिकेंस की। तो जैसे स्टूडेंट्स कुछ हेयरलेस एनिमल्स होते हैं जिनके अंदर हेयर्स नहीं होते, ठीक है, या कुछ हाइबरनेटिंग एनिमल्स हो गए, या ऐसे एनिमल्स जो कोल्ड एनवायरनमेंट में रहते हैं, ठीक है, जो जैसे कि कोल्ड एनवायरनमेंट, बहुत ही एक्सेस कोल्ड जिस एरिया में पड़ते हैं, जहाँ पे ग्लेशियर्स एंड ऑल बहुत ज़्यादा होते हैं, बहुत ठंड होती है, वहाँ पे वो एनिमल्स कैसे अपने आप को अडाप्ट करते हैं, तो उस केस में uncouplers का की कहानी शुरू होती है। क्या होता है कि ऐसे एनिमल्स के अंदर एक टिश्यू होता है जिसको बोलते हैं BrownAdipose_tissue, ठीक है। तो ऐसे एनिमल्स के अंदर BrownAdipose_tissue होता है, ठीक है। तो जो BrownAdipose_tissue के अंदर जो इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन होती है, ठीक है, BrownAdipose_tissue के अंदर जो इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन होती है, वहाँ पे कॉन्सेप्ट आता है अनकपलिंग का। अब वहाँ पे कॉन्सेप्ट अनकपलिंग का क्या हो सकता है, जैसे वो क्या करते हैं कि इस टिश्यूज़ के अंदर ऑक्सीडेशन की प्रोसेस तो हो रही होगी, दैट इज़ ऑक्सीडेशन की प्रोसेस तो हो रही होगी, बट फॉस्फोराइलेशन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? बहुत ज़रूरी चीज़ है। इसलिए नहीं होगा क्योंकि क्या होता है कि वो बहुत कोल्ड एनवायरनमेंट में रहते हैं। मैंने जैसा कि आपको बताया कि एटीपी का सिंथेसिस ना हो के वो सारी की सारी एनर्जी हीट के फॉर्म में लिबरेट होती है। जब हीट के फॉर्म में वो लिबरेट होगी तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, टेम्परेचर बॉडी का क्या हो जाएगा, इंक्रीज़ हो जाएगा। टेम्परेचर यहाँ पे क्या हो जाएगा, इंक्रीज़ हो जाएगा। तो जो भी एनिमल्स कोल्ड एरियाज़ में है तो उनको क्या करना है, अपनी बॉडी के टेम्परेचर को इंक्रीज़ करना है। तो वो इस अनकपलिंग के प्रोसेस से क्या करते हैं, एटीपी का सिंथेसिस ना करके, एटीपी का in terms of BrownAdipose_tissues, वो एटीपी का सिंथेसिस ना करके वो क्या करते हैं, वो सारी की सारी एनर्जी हीट को लिबरेट करने में इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, ठीक है डियर स्टूडेंट्स, तो इससे क्या हो जाएगा, इससे क्या हो जाएगा, बॉडी की टेम्परेचर मेंटेन रहेगी, बॉडी की टेम्परेचर थ्रू आउट मेंटेन रहेगी। तो ये बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करने का काम करता है, that is the process of uncoupling. ठीक है, यहाँ पे एक आती है कि ये क्या करता है, मतलब कि BrownAdipose_tissues में जो कंसेप्ट होती है वो क्या होती है, Nonshivering_thermogenesis. ये टर्मिनोलॉजी अगर आपको कभी सुनने को मिले तो आप समझ जाइएगा कि ये किसकी बात हो रही है, BrownAdipose_tissues की, that is Nonshivering_thermogenesis. Genesis, yes बच्चों, ठीक है, इसको याद रखिएगा, that is non thermo Nonshivering_thermogenesis. जब मैंने बात किया था डाइनाइट्रोफिनॉल की, तो यहाँ से कुछ कॉन्सेप्ट तो क्लियर ही हो गया होगा कि वेट लॉस में इसका इस्तेमाल इसलिए करते हैं क्योंकि क्या होता है, जब हम एक्सेस कैलोरीज ले रहे होते हैं या जो भी कैलोरीज हम ले रहे होते हैं, उनका अल्टीमेटली काम क्या होता है, एटीपी की सिंथेसिस करना, एटीपी। बट जब हम एनर्जी का एक्सपेंडिचर नहीं, एक्सपेंड नहीं करेंगे, जैसे अब जब हम एनर्जी को यूटिलाइज नहीं करेंगे तो वो बॉडी में किस फॉर्म में यू में स्टोर जाएगी, ऑब्वियसली वो बॉडी में फैट के फॉर्म में स्टोर जाएगी और फिर वो क्या करेगा, obesity, it will lead to obesity. ठीक है, तो हमने क्या किया, हम एटीपी बनने ही नहीं देंगे क्योंकि फॉस्फोराइलेशन की प्रोसेस स्टॉप हो गई, तो हम एटीपी को बनने ही नहीं देंगे। तो क्या होगा, सारी की सारी जो भी, जो भी हम कंज्यूम कर रहे हैं वो, वो किस लिए इस्तेमाल हो जाएगी, it will only lead in the transfer of the electrons, और वो जो भी एनर्जी प्रोड्यूस होगी it will liberate in the form of heat. ATP का सिंथेसिस ना करके वो हीट के फॉर्म में लिबरेट हो जाएगी। बट उससे क्या होगा, एक बहुत मेजर साइड इफेक्ट होगा, उससे क्या हो जाएगा, हाइपरथर्मिया की कंडीशन आ जाएगी। ठीक है, क्योंकि आप एनर्जी को, आप कुछ ना कुछ, आप कोई भी चीज़ कंज्यूम कर रहे हैं और एटीपी का सिंथेसिस नहीं होने दे रहे हैं और लगातार हीट का प्रोडक्शन हो रहा है बॉडी के अंदर, तो उसमें हाइपरथर्मिया की कंडीशन आ जाएगी और बहुत ही मेजर साइड इफ़ेक्ट्स होंगे उसके। ठीक है, इसी वजह से ही U S F D A ने इस डाइनाइट्रोफिनॉल को बैन कर रखा है। ठीक है, I hope this concept is clear dear students. ठीक है, now coming to the uncouplers नहीं बोलेंगे, other inhibitors of the oxidative phosphorylation. मुझे उम्मीद है कि यहाँ तक की कहानी आप सबको क्लियर होगी। ठीक है, बहुत आसान सा कॉन्सेप्ट है, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बेसिकली बस आप टर्मिनोलॉजी को समझ गए तो rest of the fundamentals are clear. Okay बच्चों, जब हम अदर इनहिबिटर्स की बात करते हैं तो उसमें सबसे पहले आता है ओलिगोमाइसिन। ओलिगोमाइसिन, अब ये ओलिगोमाइसिन कोई अनकपलर नहीं है। ये ओलिगोमाइसिन क्या करता है, it basically inhibits the process of oxidation. अब ओलिगोमाइसिन क्या कहता है कि चलो अनकपलर्स, तुमने तो ऑक्सीडेशन को अलाउ कर दिया था और फॉस्फोराइलेशन को इनहिबिट कर दिया था, तुमने नाइंसाफ़ी की थी, मैं क्या करूँगा, मैं ऑक्सीडेशन को भी नहीं होने दूंगा और फॉस्फोराइलेशन को भी नहीं होने दूंगा। ठीक है, ये ये हो गई ओलिगोमाइसिन की कहानी। अब कैसे, ये हम समझते हैं। ओलिगोमाइसिन क्या करता है, oligomycin it binds to the complex five. Complex five क्या, ये बाइंड करेगा एटीपी सिंथेस के साथ में। ठीक है, ये एटीपी सिंथेस के साथ में बाइंड कर दिया। As well as it blocks the hydrogen ion carriers, hydrogen channels, मतलब हाइड्रोजन चैनल्स को भी ये क्या करता है, ब्लॉक करता है, जिससे कि री एंट्री नहीं हो पाएगी। हम पहले बताते हैं इसको, हम मैं समझा रही हूँ आपको। ओलिगोमाइसिन हो गया, ओलिगोमाइसिन क्या करता है, ये एटीपी सिंथेस के साथ में बाइंड करेगा। ठीक है, जब एटीपी सिंथेस के साथ में बाइंड करके जब ये फॉस्फोराइलेशन की प्रोसेस को इनहिबिट करेगा, it means कि एटीपी का सिंथेसिस नहीं हो रहा है, तो यहाँ से ये फंडा क्लियर हो गया। Blocks the hydrogen ion channels, यहाँ से हम क्या समझते हैं, यहाँ से हम ये समझ रहे हैं कि जो ओलिगोमाइसिन है, जैसे क्या होता है, मैंने आपको बताया था कि इंटर मेम्ब्रेन स्पेस से फिर एटीपी, फिर कॉम्प्लेक्स फाइव के आ, फिर कॉम्प्लेक्स फाइव के थ्रू क्या करता था, हाइड्रोजन आयंस मैट्रिक्स में आ जाता था। ठीक है, और फिर यही एनर्जी यूटिलाइज होती थी एटीपी के प्रोडक्शन के लिए, सिंपल है। तो ये क्या करेगा, ये ये क्या करेगा, इंटर मेम्ब्रेन स्पेस से, ठीक है, इंटर मेम्ब्रेन स्पेस से मैट्रिक्स में हाइड्रोजन आयंस को आने नहीं देगा, आने ही नहीं देगा। मतलब कि ये क्या करता है, inhibit the re entry एंट्री को नहीं, री एंट्री को ये इनहिबिट करता है। मतलब oligomycin क्या करता है, हाइड्रोजन आयंस की री एंट्री इनटू द मैट्रिक्स को प्रोसेस को ये इनहिबिट करता है। एज अ रिजल्ट क्या हो जाएगा, इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में क्या होता है, भर भर के हाइड्रोजन आयंस हो जाएंगे, भर भर के हाइड्रोजन आयंस हो जाएंगे, ठीक है। तो फिर क्या होगा, अल्टीमेटली जब भर भर के इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में हाइड्रोजन आयंस का कंसंट्रेशन हो जाएगा तो फिर क्या होगा, एक ऐसा स्टेज आएगा जहाँ पे Electron transport chain को अपने काम को बंद करना पड़ेगा, ठीक है। तो जब हाइड्रोजन आयंस की कंसंट्रेशन, ठीक है, इंटरमेम्ब्रेन स्पेस में बहुत ही ज़्यादा हो जाएगी तो ऐसे केस में क्या हो जाएगा, it will ultimately lead to the stoppage of the electron transport chain. Yes dear students, तो ये काम होता है oligomycin का। तो इस तरीके से oligomycin ऑक्सीडेशन और फॉस्फोराइलेशन दोनों को ही नहीं होने देता है, रिमेंबर डियर स्टूडेंट्स, ठीक है। तो ये प्रोसेस हो गया oligomycin का, ठीक है। अब दूसरी जो इम्पॉर्टेंट ड्रग है वो है एट्रैक्टिलोसाइड। एट्रैक्टिलोसाइड, ठीक है, वो क्या है, ये इनडायरेक्टली, ये इनडायरेक्टली इनहिबिशन कॉज करता है। So the second one is the atractyloside. ये क्या है, it is a plant toxin, it's a plant toxin and it causes indirect inhibition. Indirect inhibition कैसे, बिल्कुल बताएंगे, by inhibiting the adenosine nucleotide carrier, ठीक है। ये किसको इनहिबिट कर देता है, ये एडिनोसिन न्यूक्लियोटाइड कैरियर को इनहिबिट कर देता है। नाम से ही पता चल रहा है, ऐसा कैरियर जो किसके ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करता है, एडीपी या एटीपी के। तो इसने सिंपल ये कह दिया एट्रैक्टिलोसाइड ने कि मैं एडिनोसिन न्यूक्लियोटाइड कैरियर को इनहिबिट कर दूंगा, जिससे कि क्या होगा कि प्रोसेस तो सब होंगे बट एटीपी का सिंथेसिस नहीं होगा। क्यों? क्योंकि एडिनोसिन न्यूक्लियोटाइड कैरियर जब, जब इनहिबिटेड रहेगा तो वो क्या करेगा, एडीपी का प्रॉपर सप्लाई नहीं करेगा, ठीक है। हमें पता है कि एटीपी जो Electron transport chain में या Oxidative Phosphorylation की ड्यूर-, की ड्यूरिंग जो बनता है वो एडीपी से बनता है, ठीक है, एडीपी के फॉस्फोराइलेशन से एटीपी बनती है, ठीक है बच्चों, ये क्लियर है। तो जब एट्रैक्टिलोसाइड एडिनोसिन न्यूक्लियोटाइड कैरियर को इनहिबिट कर देगा या ब्लॉक कर देगा तो क्या होगा, एडीपी अप्रोप्रिएट अमाउंट में सप्लाई नहीं होगा। तो जब एडीपी अप्रोप्रिएट अमाउंट में सप्लाई नहीं होगा तो एटीपी नहीं बनेगा। यस बच्चों, तो ये काम था एट्रैक्टिलोसाइड का, ठीक है। तो this was all about the inhibitors of oxidative phosphorylation, ठीक है। Oxidative Phosphorylation हमने क्या पढ़ा था, Coupling के कॉन्सेप्ट पढ़ लिए, फिर Uncouplers पढ़ लिया। Uncouplers में फंडा क्लियर ही है, फिर इसमें हमने ड्रग्स देख लिए थे, नेचुरल कपलर्स देख लिया, फिर others, other inhibitors of oxidative phosphorylation जो हमने देखा, हमने देखना था वो था oligomycin, जिसमें बहुत ऑक्सीडेटिव, ऑक्सीडेशन एंड फॉस्फोराइलेशन दोनों ही प्रोसेस नहीं होने दे रहा था, ठीक है। Atractyloside which is a plant toxin, ये इनडायरेक्ट इनहिबिशन कॉज करता है, ठीक है। Okay, so dear students, so this was all about the inhibitors of the oxidative phosphorylation. I hope that each and every point is clear to you all, to you all. And, uh, yes students, कोई भी queries है so, so do let me know in the comment section below. And uh, yes dear students, uh, okay, so thank you so much for watching the video. Do not forget to like, share and subscribe to Pharmacopedia. And yes dear students, share it with your friends also. And, uh, yes, till then keep studying, and, uh, I'll be right back with another such kind of videos. Okay dear students, till then take care, bye.